हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज हम 12th क्लास की फिजिक्स से चैप्टर नंबर 4 का question number 7 कंप्लीट करेंगे। इससे पहले वाले भाग तक हमारे पास question number 6 तक कंप्लीट हो चुके हैं और पूरी प्लेलिस्ट आपके बनी हुई है, उसमें से आप सभी क्वेश्चनों को हल कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं question number 7। एक दूसरे से 4.0 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे दो लंबे सीधे समांतर तारों ए एवं बी में क्रमशः 8.0 एम्पियर एवं 5.0 एम्पियर की विद्युत धाराएं एक ही दिशा में प्रवाहित हो रही हैं। तो तार ए के 10 सेंटीमीटर खंड पर बल का आकलन कीजिए। तो प्रश्न के अनुसार यदि हम समझें तो हमारे पास यहाँ पर दो धारावाही चालक तार हैं और यहाँ पर हमारे पास धारावाही चालक तार ए और दूसरा है बी। दोनों में एक ही दिशा में धारा का प्रवाह हो रहा है। यहाँ पर मान लीजिए कि धारा का प्रवाह नॉर्थ की साइड में हो रहा है। इसमें से प्रवाहित होने वाली धारा मान लेते हैं हम I one और इसमें से प्रवाहित होने वाली धारा मान लेते हैं आई टू। यहाँ पर हमारे पास I one की जो वैल्यू है वो दी गई है हमारे पास 8.0 एम्पियर तथा आई टू की जो वैल्यू है वो है 5.0 एम्पियर। कंप्लीट किया हुआ अभी आपको मिल जाएगा, आप यहाँ से एक बार समझ लीजिए। यहाँ पर हमारे पास दोनों वायर जो हैं वो एक दूसरे से 4.0 सेंटीमीटर पर हैं, यानी दोनों के बीच की जो दूरी है वो d मान ली और d का जो मान हमारे पास में है, वो हमारे पास प्रश्न अनुसार 4.0 सेंटीमीटर है। इसको हम मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, तब हमारे पास में आ जाएगा 4.0 into ten raise to power minus two metre. यहाँ पर हमें तार ए के 10 सेंटीमीटर खंड पर यानी एक एल लंबाई का अल्पांश काटा गया है और उसकी लंबाई हमारे पास में 10 सेंटीमीटर। तो इस 10 सेंटीमीटर के अल्पांश पर वायर बी की वजह से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाले बल का मान हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ पर अल्पांश की जो लंबाई है वो हम यहाँ पर नोट कर लेते हैं 10 सेंटीमीटर। मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं तो 10 into ten raise to power minus two metre और इसको फाइनल हम लिख सकते हैं ten raise to power minus one metre. तो अब हमारे पास दो धारावाही चालक तारों के कारण लगने वाले बल का जो फॉर्मूला होगा वो होगा F is equal to mu naught I one I two L upon two pi D. Value put कर लेते हैं और उसके बाद देखेंगे हम इसकी डायरेक्शन कि ए तार पर लगने वाले बल की डायरेक्शन किस ओर होगी। फर्स्ट हम ज्ञात कर लेते हैं ए वायर पर लगने वाले फोर्स की वैल्यू। तो म्यू नोट का मान हम जानते हैं 4 pi into ten raise to power minus seven.
into I one की वैल्यू हमारे पास में एट पॉइंट ज़ीरो, आई टू की वैल्यू हमारे पास में फाइव पॉइंट ज़ीरो और एल की वैल्यू हमारे पास में आ जाती है ten raise to power minus one metre. Upon में हमारे पास में है टू पाई डी, तो टू पाई और डी की वैल्यू हमारे पास में है four point zero into ten raise to power minus two. तो जो वैल्यू यहाँ से कट रही है उसको काट लीजिए, यानी हमारे पास टू पाई फोर पाई को टू से डिवाइड करेगा और फोर पॉइंट ज़ीरो एट पॉइंट ज़ीरो को भी टू से डिवाइड करेगा। यहाँ पर डिजिट को आगे कर लीजिए तो हमारे पास टू, यहाँ पर हमारे पास टू, यहाँ पर हमारे पास five, ten raise to power minus seven, ten raise to power minus one और ten raise to power minus two ऊपर जाएगा तो हमारे पास में आ जाएगा ten raise to power two. यहाँ पर हमारे पास कंप्लीट देखिए, इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तो हमारे पास में आ जाएगा टू जीरो और यहाँ पर हमारे पास कंप्लीट देखिए minus seven minus one eight और यहाँ से टू घटाएंगे तो हमारे पास में आ जाएगा माइनस का सिक्स। कंप्लीट यहाँ से आप जीरो को हटा सकते हैं तो फाइनल हमारे पास two into ten raise to power minus five newton force लगेगा ए वायर के टेन सेंटीमीटर के अल्पांश पर बी वायर की वजह से। तो ये हो गया हमारे पास question number 7 का आंसर कंप्लीट। कंप्लीट किया हुआ अभी आपको मिल जाएगा, वहां से भी आप इसको सिस्टम से नोट कर सकते हैं। फिलहाल अब हम यहाँ पर देखते हैं कि ए वायर के ऊपर चुंबकीय बल की जो डायरेक्शन होगी वो किस ओर होगी। तो यहाँ पर आप दाएं हाथ की हथेली के नियम का उपयोग कर सकते हैं या फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम का भी उपयोग कर सकते हैं। बी वायर की वजह से ए वायर के पास में जो मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होगा उसकी डायरेक्शन हमारे पास में होगी। अंगुलियों को अगर हम देखते हैं तो अंगुलियों की जो डायरेक्शन होगी वो ऊपर की ओर होगी, यानी यहाँ पर डॉट रहेगा आई की धारा नॉर्थ की ओर, तो बल की डायरेक्शन हमारे पास में होगी बी वायर की ओर, यानी एफ ए बी, जिसे हम दर्शा सकते हैं ए वायर पर बी की वजह से लगने वाला बल। आप चाहें तो यहाँ पर भी एफ ए बी लिख सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए दोनों वायर में सेम डायरेक्शन है धारा की, इसलिए दोनों के ऊपर लगने वाले बल की जो दिशा होगी वो आकर्षण प्रकृति की होगी, यानी बी पर जो बल लगेगा वो ए की ओर और ए पर जो बल लगेगा उसकी डायरेक्शन बी की ओर, यानी दोनों वायर एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। यदि डायरेक्शन विपरीत होती है धारा की तब हमारे पास यहाँ पर बल की डायरेक्शन बाहर की ओर होती है। नोट कर लीजिए, एक साथ कंप्लीट आपके पास में है, तारों के बीच की दूरी हमारे पास कंप्लीट है, विद्युत धारा यहाँ पर है, अल्पांश की लंबाई कन्वर्ट की हुई है, फॉर्मूला आपके पास में है, वैल्यू हमने पुट की और वैल्यू पुट करके फाइनल आंसर आपके कंप्लीट आ जाता है two into ten raise to power minus five newton और तार ए पर बल जो होगा वो अभिलंबवत बी की ओर लगेगा। ये हो गया हमारे पास question number 7 कंप्लीट। यदि समझ में आता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इससे आगे वाला जो न्यूमेरिकल है वो आपको प्राप्त हो सके। नेक्स्ट भाग में देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर 8। तब तक के लिए धन्यवाद।